नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope सब ठीक होंगे। तो नए ब्लॉग में फिर से आपका स्वागत है। देखिए ये मैं सेकंड सैटरडे वाले दिन शाम को अपने लोकल नर्सरी में गई थी। ये लव में है पेट्रोल पंप के साथ सत्या नर्सरी। ये साइक्लामीन कितने सुंदर लग रहे हैं, डायंथस, पिटूनियाज। और मैंने डायंथस लिए, तीन चार कल, चार कलर मैंने डायंथस के लिए और क्लोव वाइन ली। ये ऐसे मैरून कलर के बंचेस जैसी, ये गुच्छे गुच्छे जैसे क्लोव ऐसे लगता है कि क्लोव है, क्लोव वाइन बोलते हैं इसको। बहुत सुंदर ये होती है और ये इतनी रूट बाउंड हो गई थी। ये देखिए छोटा सा पॉट और इतनी ज़्यादा रूट बाउंड थी कि नीचे तक इसकी रूट्स काफ़ी ज़्यादा, और बहुत ऐसे लग रहा था कि मैं अगर रिपॉटिंग नहीं करूँगी जल्दी तो ये जो प्लांट था वो ख़राब हो जाएगा, क्योंकि बड़ी मुश्किल से मैंने ये हेल्दी प्लांट ढूंढा था। तो देखिए कितना बड़ा ढेर मैंने लगाया हुआ है। इसमें सैंड, मिट्टी और काऊ डंग मैन्यूर ये है। तो ये देखिए ये मिट्टी जो है वो हटाना बहुत ज़रूरी है, चिकनी मिट्टी होती है इसमें, तो अगर नहीं हटाएंगे तो ये रूट्स जो हैं वो गल जाती हैं। तो बड़े आराम से रूट्स को डैमेज किए बिना ये मिट्टी जो है आपने हटानी है और हाफ ये पॉट भर लेना है आपने मिट्टी से, और उसके बाद ये जो प्लांट है लगाना है, फिर ऊपर से मिट्टी डाल देनी है। तो देखिए इतना ही भरना है, ऊपर तक नहीं भरना है, क्योंकि जब आप पानी देंगे तो इसमें हमने बहुत ही रिच ये सॉइल जो है बनाई है, बहुत अच्छी क्वांटिटी में काउडंग मैन्योर इसमें मिलाया है, तो सारा बाहर निकल जाएगा। और एक मुझे आपको बात बतानी थी, वो मैं भूल गई थी। एक्चुअली जब मैंने वाटरिंग की थी तो मैं शूट नहीं कर पाई थी। तो क्या करना है कि जब भी वाटरिंग करते हैं ना, तो उस समय जो हम पहले मैं बोलती थी कि नीचे से जो होल से वाटर जो है वो निकलना चाहिए, ऐसा नहीं करना है, इतना ज़्यादा वाटरिंग नहीं करनी है कि बाहर निकल जाए, क्योंकि हमने इतना ज़्यादा रिच फर्टाइल इसको बनाया है सॉइल को, तो ये सारा जो मैन्योर है वो निकल जाएगा पानी के रास्ते। तो वाटरिंग जो है वो कम करनी है, गीली सिर्फ मिट्टी हो, क्योंकि इतना मॉइस्चर रिटेन रह रहा है सॉइल में कि हमें ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं है। इतना फॉगी सा और ऐसा वेदर है। तो thank you friends, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.